अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये देखिए ये है हमारा chicken achari जो बहुत ही लजीज है। तो आइए फ्रेंड्स, हम ये मज़ेदार सी डिश बनाते हैं और देखते हैं हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। हम लेंगे वन टीस्पून ज़ीरा, वन टेबल स्पून सौंफ, वन फोर टीस्पून मेथी दाना, वन टीस्पून Kalonji, चार लाल मिर्च लेंगे और टू टेबल स्पून हम लेंगे साबुत धनिया और इन सबको हम रोस्ट करेंगे। पैन ले लेंगे हम, इसे गर्म करने के बाद इसमें ये साबुत मसाले डाल देंगे और इसे रोस्ट कर लेंगे। इसे दो से तीन मिनट ही हमें रोस्ट करना है जब तक कि इसमें से बहुत अच्छी से खुशबू ना आ जाए। और ठंडा करने के बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे, लेकिन थोड़ा दरदरा ही ग्राइंड करेंगे हम, पाउडर नहीं बनाएंगे हम इसका। बॉल में हम एक नींबू का रस निचोड़ लेंगे और ये जो मसाले अभी हमने रोस्ट किए थे इसको हमने दरदरा पीस लिया है। इसमें से वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे नींबू के रस में, थोड़ा सा और डाल देंगे। इसके अलावा एक टीस्पून हम लेंगे चाट मसाला और उसे भी इसमें मिला देंगे और इसे जल्दी से मिक्स करके इसका पेस्ट बना देंगे और हरी मिर्च में भरेंगे। ये हमने मोटी वाली पांच हरी मिर्च ले ली है और इसमें कट लगा दिया है, ये ज़्यादा तीखी नहीं होती। अब हम इसमें पेस्ट भर देंगे, पांचों हरी मिर्च में भर देंगे अच्छी तरह से। इसका टेस्ट बहुत ही मज़ेदार होता है फ्रेंड्स chicken achari में। ये हमने पाँच सौ ग्राम chicken ले लिया है, इसे वॉश करके अच्छी तरह से रख दिया है। चार मीडियम साइज़ के टमाटोज़ लिए हैं हमने, उसका भी एक पेस्ट बना दिया है ग्राइंडर में। दो सौ ग्राम हमने दही ली है, इसको बीट करके रखा है। वन टेबल स्पून हमने यहाँ पर जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है और तीन मीडियम साइज़ की प्याज लेकर इसका भी पेस्ट बना दिया है ग्राइंडर में। तो आइए फ्रेंड्स, अब chicken को मैरिनेट कर लेते हैं। सबसे पहले हम डाल देंगे ये दही जो अभी हमने बीट करके रखी थी। उसके बाद हम डाल देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट, आधा ही डालेंगे हम, आधा हम ग्रेवी में डालेंगे। और हाफ टी स्पून हम डालेंगे नमक यानी सॉल्ट और वन टीस्पून डालेंगे हम Red Chilli Powder. इसके अलावा half teaspoon turmeric powder. इसके अलावा जो अभी हमने ग्राइंड करके रखा था ये मसाला, इसमें से आधा हम डाल देंगे इसके अंदर और आधा हम ग्रेवी बनाते वक्त डालेंगे। ये डालने के बाद हैंड वॉश करके अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे हम ढककर रख देंगे एक घंटे के लिए। डेढ़ सौ एम एल के करीब हमने यहाँ पे ऑयल रख दिया है। जैसे ही ये गर्म होगा हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून राई, वन टीस्पून Kalonji. इसे कड़क जाने देंगे और जैसे ही ये कड़क जाएगा हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देंगे और इसे भी भून लेंगे। इसके बाद हम डालेंगे कुछ इसमें पाउडर मसाले।
हम यहाँ लेंगे one teaspoon red chilli powder और हाफ टी स्पून हम नमक लेंगे। ये डालकर इसे भी मिक्स कर देंगे और साथ में हम डालेंगे इसमें ओनियन पेस्ट जो अभी हमने तैयार करके रखा था, ग्राइंड किया था, वो डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। भूनना मसाले को बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, जब तक कि ये ऑयल अपने सरफेस पे ना आ जाए। ये देखिए, अब हम इसमें टमाटोज़ डाल देंगे और इसे भी बहुत अच्छी तरह भून लेंगे। फ्रेंड्स, मसाला भूनते वक्त हमने ये तीन साबुत खड़ी मिर्च भी डाल दी है, इसे भी हम भून रहे हैं अच्छी तरह से। ऑयल भी अपने सरफेस पर आ गया है, हमने अच्छी तरह से इसको भूना है, ये भुन गया है। अब हम इसमें अपना मैरिनेशन किया हुआ ये chicken डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। ये मसाला चारों तरफ chicken पर लग जाना चाहिए अच्छी तरह से। अच्छी तरह हम इसे मिक्स करेंगे। ये हमने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें रोस्ट किए हुए मसाले डालेंगे जो अभी हमने पीसे थे। तो ये है हमारा ROASTED MASALA, ये हम सारा डाल देंगे जो बचा हुआ था और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसे हम आठ मिनट के लिए पकाएंगे। इसे लीड से ढकने के बाद अब हम इसे आठ मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। आठ मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स। बीच में एक मरतबा हमने इसको मिक्स भी कर दिया था अच्छी तरह। chicken भी हमारा टेंडर हो चुका है, लेकिन अभी हमें दही के पानी को अच्छी तरह खुश्क करना होगा। और साथ में ही अपनी हरी मिर्चें डाल देंगे और इसे ऊपर नीचे कर देंगे। इन हरी मिर्चों का टेस्ट chicken achari में बहुत ही मज़ेदार लगता है फ्रेंड्स। और अब इस पर लीड ढक देंगे। दो से तीन मिनट इसको मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे ताकि हरी मिर्च भी थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। तीन मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स, हरी मिर्च हमारी हल्की सी सॉफ्ट हो गई है। chicken हमारा टेंडर है, हमने इसे दोबारा चेक किया है। सालन हमारा अच्छी तरह से भुन गया है फ्रेंड्स। इसकी कंसिस्टेंसी मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए, इसमें हमने पानी वगैरह का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया है। दही के पानी में ही इसको पकाया है और दही के पानी को भी खुश्क कर लिया है अच्छी तरह से। हमारा अच्छी तरह से भुनकर तैयार है। अब हम इसकी लीड लगा देंगे। गैस की फ्लेम को करेंगे ऑफ और मज़ेदार सा तड़का लगाते हैं। तड़के वाले पैन में हमने थ्री टीस्पून प्योर घी ले लिया है, इसे गर्म करने के लिए रखा है। और अब इसके अंदर वन टीस्पून Kalonji डाल देंगे और छः से सात लहसुन की कलियां लेकर इसको भी फ्राई कर लेंगे। लाइट गोल्डन करेंगे इसको, डार्क नहीं करना हमें। और अगर आप प्योर घी ना डालना चाहें फ्रेंड्स तो आप कोई भी वेजिटेबल ऑयल डाल लीजिएगा और उसमें फ्राई कर लीजिएगा, लेकिन अगर प्योर घी में करेंगे उसका टेस्ट ही लाजवाब होगा। ये देखिए, इसमें डालने के बाद अब हमें इसको मिक्स कर देंगे, अच्छी तरह से ऊपर नीचे कर देंगे।
तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा chicken achari बिल्कुल तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी बना है फ्रेंड्स, अभी अभी मैंने इसको टेस्ट किया था। इसकी ग्रेवी भी बहुत शानदार है। और जो लोग हरी मिर्च नहीं खाते वो chicken achari में हरी मिर्च खाने के बाद हरी मिर्च खाना शुरू कर देते हैं, क्योंकि chicken achari में इसका टेस्ट ही बहुत ही लाजवाब होता है। तो आप ये हरी मिर्च ज़रूर डालिएगा इसके अंदर मसाला भर के, जैसे हमने बताया है अभी। तो हमारे अकॉर्डिंग आप बनाइए, हमारे स्टाइल में बनाइए, इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा फ्रेंड्स। मैं एक बार फिर मिलूंगी आपसे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।